हेलो हेलो हेलो, आप सभी का एक और बार स्वागत है अपने चैनल पे ASKAK सीरीज में, जहां पर कि मैं आप लोगों के trading और Investing रिलेटेड क्वेश्चन जो आप लोग कमेंट्स में धनाधन पूछते हो उसका जवाब देने की कोशिश करता हूं। अब जाहिर सी बात है बहुत सारे सवाल आते हैं तो मैं कोशिश करता हूं जितने ज्यादा हो सके वीडियो बना सकूं। वेल, फीस इसकी सिंपल सी होती है 10,000 लाइक्स। आप लाइक्स में कंजूसी मत कीजिए, मैं आंसर देने में कंजूसी नहीं करूंगा। तो जो लोग कहते हैं कि भैया हमारे पास पैसे नहीं है वर्कशॉप अटेंड करने के, सेमिनार अटेंड करने के लिए, तो भाई लोग आप लोगों के लिए सबसे बढ़िया प्लेटफॉर्म हो चुका है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर क्लिक कीजिएगा। और सीधे शुरू करते हैं जलेबी खाते हुए आज का ये वीडियो।
पूछो जरा पूछो।
तो सबसे पहला सवाल जो हम एड्रेस करेंगे वो पूछा है अर्नब भाई ने। अर्नब भाई ने एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछा है जो आप में से काफी सारे लोगों के दिमाग में भी आता होगा कि भैया हम option buying करना चाहते हैं, अगर option buying करते हैं तो क्या 2 लाख से 10 लाख कैपिटल बनाया जा सकता है एक साल में? और ये इनका सवाल है कि रियलिस्टिक टर्म्स में पूछ रहे हैं, तो तैयार हो जाइए, अब मैं इसका जवाब दे रहा हूं। वेल, शॉर्ट तरीके से कहूं तो आंसर इज यस। अब इससे पहले कि आप में से काफी सारे लोग जज कर ले अरे भैया ये दो ऑप्शन बायर करके पैसा डुबाएगा इन फलाना डिम का, पहले पूरी बात तो सुन लो भाई। शॉर्ट आंसर है यस, लॉन्ग आंसर तो सुन लो। देखो जब भी आप option buying करते हो तो आपके ना तीन बहुत ही तगड़े घनिष्ठ मित्र होते हैं, जैसे कटरीना और करीना होते हैं वैसे ही आपके तीन बहुत अच्छे अच्छे दोस्त होते हैं। वैसे कटरीना और करीना तो दोस्त है ही नहीं, बट एनीवेज फ्लो फ्लो में बोल दिया। तो तीन दोस्त कौन से हो गए? पहला हो गया डायरेक्शन, दूसरा हो गया डीपनेस, तीसरा हो गया डेल्टा। डेल्टा एक्सचेंज वाला नहीं, नॉर्मल वाला डेल्टा। वैसे डेल्टा एक्सचेंज से भी स्पॉन्सर ले सकते थे इसमें, बट एनीवेज नहीं लिया। तो डेल्टा, डायरेक्शन और डीपनेस। अब इसको थोड़ा संक्षेप में समझते हैं। देखिए डेल्टा क्या होता है? डेल्टा आपका जब भी स्पॉट प्राइस जितना मूव करता है ना उसके बेसिस पे कितना आपका ऑप्शन मूव करेगा उसको निर्धारित करता है। एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं। 18,000 पे अगर निफ्टी खड़ा हुआ, ध्यान से सुनिएगा, ऑप्शन बायर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। 18,000 पे निफ्टी खड़ा है, आप बोलते हो कि भैया जी यहां से बहुत ऊपर जाएगा आज, तो ये 18,100 आज ही टच कर लेगा। अब यहां पर अगर आपके पास पैसे की कमी होती तो आप जाके बाय करते हो 18,400 का कॉल। अब एक व्यक्ति ने बाय किया है 18,000 का कॉल, एक व्यक्ति ने बाय किया है 18,400 का कॉल। जाहिर सी बात है इन टर्म्स ऑफ पॉइंट्स ज्यादा गेन अगर मार्केट ऊपर 100 पॉइंट्स जाता तो वो 18,000 वाले को होगा। क्यों? क्योंकि डेल्टा उसके फेवर में, एट द मनी पे 0.5 का होता है, इन द मनी पे ये बढ़ता जाता है और डीप इन द मनी पे 1 हो जाता है, जहां का मतलब होता है कि आप जितना डीप इन द मनी, जैसे अगर 18,000 पे निफ्टी है और आप अगर 17,400 का कॉल ले लेते हो तो वो ऑलमोस्ट फ्यूचर जैसा ही मूव करेगा कि अगर आपका इंडेक्स 10 पॉइंट मूव करेगा तो ये भी 10 पॉइंट मूव करेगा। तो पहला इंपॉर्टेंट फैक्टर हो गया डेल्टा। तो जाहिर सी बात है एज एन ऑप्शन बायर मैं कोशिश करूंगा कि बहुत ज्यादा out of the money option ना लूं क्योंकि उसका डेल्टा कम रहेगा। टेक्निकल हो गया, थोड़े सरल चीजें समझते हैं। डायरेक्शन, देखिए ऑप्शन सेलर के पास क्या होता है, अगर नॉन डायरेक्शनल भी रह गया, एक रेंज में भी रह गया, मोटा मोटी रेंज में भी रह गया, अगर थोड़ा नीचे जाके थोड़ा ऊपर भी आ गया तो भी वो पैसा कमाता है। लेकिन ऑप्शन बायर के ऊपर एक चैलेंज होता है कि भैया जब तक आपने सही डायरेक्शन नहीं लिया है तब तक आप इधर पैसा नहीं कमा सकते। तो एक चीज याद रखो, ऑप्शन बायर प्लस आपकी लाइफ में आपको सही डायरेक्शन लेना जरूरी है, मार्गदर्शन लेना जरूरी है। डायरेक्शन से अगर भटक गए तो गोल्स के पास नहीं पहुंच पाओगे। थोड़ा फिलोसॉफिकल भी हो गया, लेकिन ये सच्चाई है। तीसरी चीज डीपनेस। जैसे मैंने आपको पहली चीज में बताया डेल्टा में, आपका देखिए आपने 18,000 पे कॉल खरीदा है, ठीक है, और मार्केट भी 18,000 पे। जब ये 18,100 पे स्पॉट प्राइस चले जाएगा तो आपका कॉल डीप होता जाता है। जैसे ही 18,200 जाएगा और डीप। और मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या बताया, जितना डीप होता है उतना फ्यूचर के जैसे रिएक्ट करता है। तो एक ऑप्शन बायर की तरह जब आप सोचते हो तब ऐसा सोचो कि मैं एक ऐसा स्ट्राइक प्राइस उठाऊं, ऐसा स्ट्राइक प्राइस उठाऊं जो आने वाले टाइम पे फटाक से डीप हो जाए, जिसके कारण मेरे को अच्छा खासा पॉइंट मिले। अब ये कैसे कर सकते हैं, इसके लिए कमेंट में ऑप्शंस लिख देना, मैं आपको हेल्प आउट करने की कोशिश करूंगा। नेक्स्ट चीज जो एक व्यक्ति को समझना है, ये तीन चीजें तो समझनी है, ये डिपेंड करेगा आपकी रिस्क एपेटाइट पे। आपने पूछा कि 2 लाख से 10 लाख, अगर आप कम कंजर्वेटिव हो रह के चा-, रहना चाहते हो तो आप बहुत जल्दी इस चीज को मल्टीप्लाई नहीं कर पाओगे मेरे दोस्त। लेकिन आप थोड़ा ज्यादा रिस्क लेने की क्षमता रखते हो कि यार मेरे को अगर 30% 20% का ड्रॉडाउन, 40% का ड्रॉडाउन होता है तो भी मैं संयम रखूंगा, सक्षम रहूंगा और उसके बाद ट्रेड करूंगा, तो आप इस चीज को एस्पायर कर सकते हो। लेस रिस्की ट्रेडर इस चीज को नहीं कर सकते। आपको ये चीज समझनी पड़ेगी, ये जो रिटर्न आएगा ना मेजरली गैप्स के कारण आएगा, जिसका मतलब आपको ओवरनाइट पोजीशन लेना पड़ेगा, जिसका मतलब आपके ऊपर ऑलरेडी रिस्क बढ़ जाता है। तो अपने कैपिटल को अगर आप डाइवर्सिफाई करते हो, 2 लाख है तो 1 लाख आपने इंडेक्स पे रखा, 50,000 स्टॉक पे रखा, 50,000 स्पेयर पे रख दिया, ताकि आप रिस्क मैनेजमेंट कर सको, तो आपके लिए हेल्प आउट करेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज रहेगी वन इज टू थ्री का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपको रखना पड़ेगा, तब जाके आप यहां पर पैसा कमा सकोगे। और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको लगेगी पैसे कमाने के लिए वो है इस वीडियो पे लाइक, लाइक नहीं किया तो मेक श्योर 10,000 लाइक्स कर दीजिए। नेक्स्ट चीज आपको ये चीज समझनी है कि ये हो गया आंसर, तो आंसर इज यस, लेकिन मैं आपको डिस्क्लेमर दे दूं कि 95% लोग ये नहीं कर पाएंगे, तो बाद में मेरे को भैया ब्लेम मत करना, ये मैंने सिर्फ 5% लोगों के लिए बताया। दूसरा सवाल ये, आ, अंतरिक्ष जी ने पूछा है, अगर थोड़ा गलत प्रोनाउंस किया होगा तो सो सॉरी। तो उन्होंने सवाल पूछा कि भैया आपका प्रीमियम मेंबरशिप गजब है, उससे उन्होंने सारा पैसा रिकवर अपना ऑलरेडी पहले ही कर लिया। बाय द वे उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके आप चेकआउट कर लीजिए। अगर इंटरेस्टेड हैं तो आप जाके उसका पार्ट बन सकते हैं। हम केवल रिगी पे चलाते हैं ये वाली चीज़, इधर उधर अगर कोई मेरे नाम पे आपसे पैसा ले रहा है तो मत देना। यहाँ पर तो उन्होंने सवाल पूछा कि भैया आप चार्ट्स शेयर कर देते हो, इतने सारे स्टॉक्स है, 5000 स्टॉक्स है, उनमें से आप किस प्रकार से पिक करते हो, फिल्टर कैसे करते हो, बड़ा मुश्किल हो जाता है। देखो सिंपल सी बात है, मेरे पास अब उतना थोड़ा सा एक्सपीरियंस हो चुका है, अनुभव हो चुका है, तो मैं करता तो हूँ मैनुअल स्कैनिंग, मैनुअल स्कैनिंग करता हूँ और मेरे रेडार पे होता है निफ्टी 500 के स्टॉक, उसी के अंदर एफएनओ वाले भी आ जाता है, अगर कोई छूट जाता है एक आध तो वो भी उस पर आ जाता है। तो मैं बेसिकली निफ्टी 500 की बाहर जाने की कोशिश नहीं करता हूँ। और मैंने क्या किया हुआ, आज के टाइम पे अगर आप लोग देखोगे हर ब्रोकर ने आपको एटलीस्ट 30 टू 40 स्क्रिप्ट्स रखने की जगह दे दी है और आपको 5 से 6 वॉच लिस्ट दे दी है। मतलब मोटा मोटी अगर आप 40 स्क्रिप्ट्स लेते हो, 40 स्टॉक्स लेते हो, तो 6 वॉच लिस्ट के हिसाब से 240 स्टॉक्स तो आप वहीं पे रख सकते हो। तो मैंने कुछ स्टॉक्स हटा के रखे हुए हैं जिनको मैं ओकेजनली देखता हूँ, जैसे एमआरएफ मैंने हटा दिया है कि भैया बड़े लोगों की चीज़ें हैं, अपन कौन सा लोकल दादर में जाते हैं, अपने पास कहाँ अपन एमआरएफ एमआरएफ लेंगे, तो अपन उस चीज़ को साइड में कर दिया। फिर, अ, मतलब यार देखो, आपके और मेरे जैसे जो लोकल में घूमते हैं घाट को ऊपर दादर के ठोकरे खाते हैं, उनके लिए ये चीज़ नहीं है। बड़े लोग जो देख रहे हैं, जो अपने चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं, उनके लिए। तो पहली चीज़ हो गई कि निफ्टी 500 का मैंने यूनिवर्स बना लिया। दूसरी चीज़ है ना, मैंने एक टॉप डाउन अप्रोच लगाता हूँ, पहले मंथली कैंडल्स पे देख लेता हूँ, फिर वीकली पे आता हूँ, फिर उसके बाद डेली पे चले जाता हूँ, बहुत रेयरली आवरली पे जाता हूँ, क्योंकि अगर मेरे को लेना है तो मैं एक ब्रॉडर डायरेक्शन लेता हूँ। तो दूसरी चीज़ ये कर लेता हूँ। तीसरी चीज़ है कि आज के टाइम में ना काफ़ी सारे ब्रोकर्स आपको ब्रेकआउट स्कैन्स दे देते हैं, तो मैं उसका भी कभी-कभार इस्तेमाल करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल धन में भी आपको ये चीज़ मिल जाती है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो उससे ज्वाइन कर सकते हो। आपको बेसिक कोर्स का एक्सेस भी मिलता है उससे, तो आप उस चीज़ को चेकआउट कर सकते हो। नेक्स्ट चीज़, मेरे पास एक हेल्प आउट हो जाती है, बिकॉज एक एक्टिव ट्रेडर क्या होता है, उसके चार्ट पे हमेशा कुछ ना कुछ ड्राइंग रहती है। तो अगर मैं कोई स्टॉक ट्रैक करूं, लेट्स से मैं टीसीएस ट्रैक करूं, लेट्स से मैं इन्फोसिस ट्रैक करूं, तो मैंने कहीं ना कहीं उस पर कोई ना कोई ट्रेंड लाइन बना के रखा होगा, कहीं ना कहीं उस पर मैंने कोई रेंज बनाया होगा, कहीं ना कहीं मैंने उस पर ब्रेकआउट सप्लाई जोन्स बनाए रखे होंगे, डिमांड जोन्स बनाए होंगे, तो ये ऑलरेडी मेरे चार्ट्स पे रहते हैं। तो मुझे वहां पर कहीं ना कहीं एक हेल्प आउट हो जाती है कि बिकॉज एग्जिस्टिंग ड्रॉइंग्स है तो मेरे को उसको एक्सटेंड करना पड़ता है, दैट्स इट. तो दोस्तों मैनुअल चीज़ तो आपको करनी पड़ेगी, थोड़ी मेहनत स्टार्टिंग में करनी पड़ेगी। स्टार्टिंग में आपको भले ही पर मिनट लगता होगा एक चार्ट के, लेकिन एक लेवल के बाद जब आप इस साइड पे आ जाते हो तो आपको 8 से 10 सेकंड लगते हैं। So quickly you can do your work. 8 से 10 सेकंड क्विक स्कैन के लिए लगता है, मतलब आपके मैनुअल स्कैनिंग पे भी। उसके बाद आपको अगर कोई चार्ट लगता है उसको टाइम फ्रेम चेंज करोगे, इंडिकेटर लगाओगे, प्राइस एक्शन लगाओगे, तो उस पर थोड़ा सा हल्का सा और ज्यादा टाइम लगता है। तो ये हो गया आपका आंसर। फिर पूछा गया है गुरमीत जी ने, और भाई साहब अभी तक अपना सवाल नहीं डाला कमेंट्स में तो डाल दो, लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो। गुरमीत जी का सवाल है कि भाई गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, क्या करें, एसआईपी निफ्टी बीज में चालू रखें वही करें, या फिर उनका ये कहना है कि मैं टेक्निकली अच्छा हूं, मेरे को टेक्निकल एनालिसिस आती है, फंडामेंटल भी आती है, तो क्या मैं उसके बेसिस पे इंडिविजुअल स्टॉक्स पे निवेश करूं। देखो इसका सिंपल सा तरीका है यार, सबसे पहली चीज अपने आप से पूछे, जिसके दिमाग में भी ये सवाल है, क्या आपके पास आपके जॉब में एटलीस्ट 20 ईयर्स है, 20 साल का है, तो मोटा मोटी अगर लगाऊं तो अगर रिटायरमेंट एज 55 की भी हम पकड़ लेते हैं ऑन एन एवरेज, तो ये वीडियो जो देख रहा है वो अगर 35 या उसके बिलो है तो उसके लिए individual stock picking should be the first criteria. मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उसके ऊपर वाले उम्र वाले नहीं कर पाएंगे, बिल्कुल वॉरेन बफेट सर तो 90 की एज में भी कर ले रहे हैं।
लेकिन पॉइंट है, मैं प्रोबेबिलिटी से कहता हूं, आउटलायर के साथ नहीं करता हूं। आउटलायर हर फील्ड में कोई ना कोई होता है, हर बंदा जो बैट उठाता ना वो सचिन तेंदुलकर नहीं बन सकता। तो इसलिए मैं किसी को जाके फॉल्स मोटिवेशन नहीं देना चाहता हूं कि बेटा तूने अगर घर पे बैट उठा लिया तो वो सचिन बन जाएगा। मैं रियलिस्टिक चीजें बताना चाहता हूं, जिसके कारण कुछ हेटरेट भी आ जाती है, बट ठीक है, प्यार करने वाले ज्यादा हैं आप में। तो आपको पहले देखना ट्वेंटी ईयर, क्यों? क्योंकि ट्वेंटी ईयर के होराइजन में आपके साथ तीन चार चीजें हो जाएंगी। पहला, आप मार्केट साइकिल्स देख लोगे एटलीस्ट दो से तीन, bull cycle, bear cycle, sideways cycle. और साइकिल कभी भी ना एक आध हफ्ते की नहीं होती, वो दो दो तीन तीन साल की होती है। तो जैसे अभी हम बुल साइकिल देख रहे हैं, फिर वहीं पर आएगा कभी ना कभी एक साइडवेज का साइकिल, फिर आएगा बेयर साइकिल, फिर हाईली वॉलेटाइल साइकिल। तो ट्वेंटी ईयर के होराइजन में पहली चीज आप ये देख लेते हो, तो आपको समझ में आ जाता है आपको आपके इन्वेस्टमेंट्स कैसे एडजस्ट करने। दूसरी चीज है, you get a scope to do a lot of mistake. अगर आपके पास रिटायरमेंट के सिर्फ पांच छह साल बचे हुए हैं, आप अगर अब गलती करोगे तो डिप्रेस हो जाओगे, मार्केट में पैसा लगाने से डरोगे। बट ट्वेंटी ईयर का होराइजन है, पहले तीन चार साल अगर नुकसान भी कर दिया तो अगले सोलह साल है ना, पहले पांच साल भी कर दिया तो अगले पंद्रह साल है रिकवर करने के साथ कंपाउंडिंग का फायदा उठाने के लिए। तो ये है। और तीसरी चीज है, आपको बेटर एक्सपोजर मिलता है। तो आपको ये चीज समझना, अगर आपको सही में लगता है कि आपका फंडामेंटल और टेक्निकल अच्छा है तो पहला पैरामीटर ये कर लो, और फिर आप स्टॉक्स में कर सकते हो। क्यों? Because there is a high possibility कि आप इंडेक्स को वहां पर बीट कर सको अगर आपका सिलेक्शन सही है। बट अब आप में से काफी सारे लोग होंगे, हम जॉब में हैं, हम इतना ज्यादा एनालिसिस नहीं कर सकते, क्या अब हमको स्टॉक पिकिंग करनी चाहिए? नहीं, आपको केवल एस आई पीज पे ध्यान देना चाहिए। It could be good mutual funds या फिर index funds. By the way, ये मैं थोड़ी वार्तालाप कर रहा था कुछ लोगों से, इंडेक्स फंड्स को तो हम प्रमोट करते ही हैं, हमेशा बोलते हैं कि इंडेक्स फंड पे लगाओ, लेकिन वार्तालाप से पता लगा कि इंडियन कंटेक्स्ट में लास्ट पंद्रह साल में, लास्ट पंद्रह साल में टॉप म्यूचुअल फंड्स ने इंडेक्स फंड्स को भी बीट किया है with at least two to three percent का C A G R, which is actually big. एक बड़े कॉर्पस पे दो से तीन परसेंट का C A G R on a longer horizon बहुत ज़्यादा होता है। कैलकुलेट करके बताना, अगर तीन परसेंट सी ए जी आर आपको ज़्यादा मिलता है पर ईयर तो दस साल में आपका रिटर्न कितना हो जाता है, देखते हैं कितने लोगों को मैथ्स आता है। तो इस तरह के लोग ई टी एफ, इंडेक्स फंड और म्यूचुअल फंड्स में पैसा लगाएं। आशा करता हूं आज की इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने मिला। सीखने मिला तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर वेबिनार जो दिसंबर में है या फिर प्रीमियम ग्रुप में इंटरेस्ट है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। Till then, keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.